Hello friends, welcome back to दुनिया सासवव की आज हम फिर से हाजिर है एक मज़ेदा गेम के साथ जो गेम हम खेलेंगे हाउजी बोर्ड के साथ और साथ ही काउंटर्स के साथ और हमने साथ ही कुछ चिट्स तयार किया है या चिट्स हमारा है एक से लेकर दस्तक का और सबसे important role play करेगा हमारा dice हमें अपने हर किटी member को एक एक बार बुलाना है timer set करना है हमने यहाँ एक मिनट का time set किया है आप चाहे तो अपने timing के अनसार घटा या बढ़ा सकते है हर member बारी बारी आएगा dice को roll करेगा एक मिनट तक dice को roll करना है और जितना counters आएगा उसे board पर set करना है तो चलिए हम time start करते है हमारा time start हो चुका है हमारे dice में आया है four हमारी member को चार counters उठाने हैं और उसे set करने है counter set करने के time यह ध्यान रखे कि आपका सही number पर set होना चाहिए timer हमारा चालू है अगेन हमारे members dice को roll करना है अब उनका आया है two वो दो number और set करेंगे जब भी आप counter set करें तो यह ध्यान रखे कि आपको गलत जगह पर counter set नहीं करना है फिर से इनका आया है दो या दो counters उठाएंगे और उसे set करेंगे मज़ा तब आयेगा जब हम last में यह ट उठाएंगे या game relax होकर खेलने का नहीं है या बोलू हर्बर में नहीं खेलना है क्योंकि हर्बर में गर्बर होगा आप उठाएंगे counters कोई और उसे housey में set करेंगे कहीं तो देख सकते हैं हमारा या member कितनी हर्बर में खेल रहा है आपको साथ ही ध्यान रखना है कि dice में जितना number आया है हमारे member उतने ही counters उठाएं तो यहीं हमारा time अप होता है आए देखते हैं हमारे player ने कितने counters लगाएं है हमारे इस member ने total 17 counters लगाएं है अब बारी है चिट उठाने की जिसमें हमने एक से लेकर 10 number लिखा है तो देखें हमारे इस member का चिट में क्यों सा number निकलता है 5 तो अब हमें देखना है कि हमारे counters में 1s place per या 10s place per 5 किसमें किसमें है हमें उस counters को बाहर निकाल लेना है हमारे वीडियो को like चरूर करें और चैनल को subscribe करना ना भूले ताकि इसी तरह के और मजेदार वीडियो हम आपके साथ share करते रहें तो देखें हमारे इस player ने 5 से related जो counters निकाले हैं वो है 6 तो हमारे इस player का points हो जाता है 6 इसी तरह बारी बारी हर member आएंगे dice roll करेंगे, counter set करेंगे, chits निकालेंगे और chits में जो number निकलेगा उसे once place या tense place पर होने पर बाहर निकाल के count कर लेंगे उम्मीद है आपको हमारा या वीडियो पसंद आया होगा फिर से आपसे request है कि हमारे चैनल को like करें, share करें और subscribe करें साथी बैल आइकन जरू दबाएं ताकि इसी तरह के और मज़ेदार वीडियो हम आपके साथ share करते रहें, धन्यवाद